कि नमस्कार मैं हूं राइंदर सिंग आप देख रहें हैं न्यूस 48 आज हम गिरते हुई शिक्षा के इस्तर और नैंतिक मुल्णों में गिरावट के मुद्धे पर बात करेंगे पेश हैं खास रिपोर्ट शिक्षा के इस्तर को कैसे सुधार आजाए और नैतिक मुल्णों में गिरावट कर जिम्मेदार कोन के मुद्धे पर स्कूल संचागों और शिक्षा वदोसे आए दिखाते की गई पांची मैं अनुद्ध व्याश, बॉर्टर विल्देने के तल सीनर सेटेंडी स्कूल होडल से चेर्मेन शिक्षा के छेत्र में हम पिछले 18 साल से कार कर रहे हैं और लगव हमारे पास मोर देन डेड़ जार इस्ट्वेट्स हैं शिक्षा के इस तरग में योगदान जो है सबसे पहले वो अध्यापक का है उसके बाद मैनेजमेंट का है और उसके बाद अध्यापक का है अवावक पूर्ण सहयोग करने की बेवस्ता में आज नहीं रहे उसका रीजन सबसे बड़ा कि आज जो बच्चे हैं वो सेल्फ ओरियंटेड हैं पेरेंट्स ओरियंटेड नहीं हैं जो पेरेंट्स चाते हैं वो बच्चे नहीं करना चाते उसक कारण बच्चे अपना जो शिक्षा का इस्तर है उसमें अध्यापक भी कही ना कहीं आ करके फेल हो जाते हैं और वो इस तर मेंटेन नहीं हो पर योन शिक्षा के वारे में शिक्षित किया जाए तो यहाँ पर उस चीज में विक्रतिया जादा आएंगी और उस चीज से पॉजिटिव कम नेगेटिव चीजे आने की संबावना जादा रहेंगी क्यूंकि एक व्यक्ति की प्रिविट्टि है नेगेटिव चीज को फॉर एक्जाम्पिल तीन गंटे जिसमें हम भी इंवल्व हैं बड़े पेरेंट्स भी इंवल्व हैं तीन गंटे की फिलम हम देखते हैं यह जरूरी नहीं कि उसमें सारी चीज गलत होती हैं कुस उसमें अच्छी चीजे भी होती हैं लेकिन अधिकान समाज का जो व्यक्त प्राइवेट स्कूलों का शिक्षा को ब्याफशाय बनाने का आरोप कुछ लोग उसमें सामिल हैं सभी लोग उसमें सामिल नहीं हैं जो लोगों ने दद्दस पंद्रे 15,000 रुपे फीज कर रखी हैं नाक लाव रुपे एडिशन कर रखा हैं उन लोगों ने उसको एक ब् सब्सक्राइब नहीं समस्ते शिक्षा को शिक्षाई लेकर चलाएं स्ब्सक्राएं अब तरकी खबरों में तरहीं देख तरिये न्यूस 48 देख जो न्यूस लाओ जिख नगिश है अब खर गरों में तरुति दो हैं तरुति रकी खबरों में तरुति अबरों में तरुति खबरों आधेंसा य्यूस